आज सुबह नाश्ते में जल्दी जल्दी फटाफट हमने आलू के पराठे और बैंगन की सब्ज़ी बनाया है। तो चलिए मैं इसका रेसिपी शेयर करती हूँ कि फटाफट जल्दी से क्या बनाया जाए। हमारे पास छोटे छोटे बैंगन थे जिसे हमने काट लिया है और वो भी एक बैंगन में चार कट लगाए हैं, अभी आप देख सकते हैं। फिर इसको धो लिए हैं और धो के चलिए फ्राई कर लेते हैं। तो सबसे पहले ना हम aalu pratha के लिए आलू बना लेते हैं। तो हमने थोड़े से मेथी को गरम तेल में डालकर फ्राई किया और उसको ऐड किया। फिर थोड़ा सा अचार वाला मसाला ऐड किया, वो भी गरम तेल में। अचार वाला मसाला ना जैसे जितना सारा मसाला होता है अचार में, वही मसाला हम गरम करके और पाउडर बना लेते हैं। फिर हम इसको Paratha और सब्ज़ी में डालने पे बहुत ही मज़ेदार बनता है। तो अभी आप देख सकते हैं कि गरम तेल में हम एक चम्मच वही अचार वाला मसाला ऐड करेंगे और गैस को ऑफ़ कर देंगे और तुरंत ही इसको आलू में डाल देंगे। बहुत ही मज़ेदार स्वाद बनता है और फटाफट जल्दी बनता है, इंस्टेंट इसको बोल सकते हैं। तो हम मेथी फ्राई करके और मसाला भी ऐड कर चुके हैं। थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे स्वाद के अनुसार, थोड़ी सी धनिया पाउडर ऐड करेंगे ऊपर से और हरी मिर्च स्किप कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे और फटाफट इसको बढ़िया से मिला लेंगे। तो ये हमारा आलू बनके तैयार हो गया है और अब हम चलते हैं सब्जी के तरफ। आटा सान के तो हम पहले ही रख चुके हैं। जब भी जल्दी जल्दी फटाफट आलू के पराठे बनाने हो ना लंच के लिए या फिर सुबह के नाश्ते में, तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं। Paratha हमारा बन चुका है और मुझे अपने बेटे के लंच बॉक्स में पैक करना है, तो इसके लिए हमने दो तीन पराठे बना लिए हैं। इसमें से वो नाश्ता भी करेगा, लंच बॉक्स भी ले जाएगा। अब हम बनाते हैं सब्जी। तो मेरे हस्बैंड को भी सुबह नाश्ता चाहिए होता है ड्यूटी जाने के लिए, तो सब्जी भी बनाना ज़रूरी है जल्दी से। तो जो बैंगन हमने काट के धो के रख लिया था उसमें ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। स्वाद और सेहत को ध्यान में रखते हुए नमक ऐड करेंगे और ये सारे मसाले ना बहुत ही स्वाद आते हैं। और इसमें एक चम्मच ऐड करेंगे वही अचार का मसाला जो हमने ऐड किया है aalu pratha में। फिर मिला देंगे बढ़िया से और ढेर सारा तेल डालेंगे और सबको एक साथ ऐड कर देंगे, मीडियम फ्लेम कर देंगे और इसको कवर कर देंगे। चार से पाँच मिनट बाद हम इसको चेक करेंगे और देखेंगे कि हमारा जो सब्जी है वो पूरी तरह से पक चुका होगा। तो अभी आप देख सकते हैं कि अच्छे से कुक हो चुका है, लेकिन हमें अभी इसको थोड़ा सा भुनना है। मसाला भी नहीं पका है, सिर्फ बैंगन पका है। तो अभी हम हाई फ्लेम कर देंगे और इसको ऊपर नीचे चलाएंगे कम से कम एक दो मिनट तक। तो हाई फ्लेम पर ये बहुत जल्दी से मसाला अच्छे से सुगंध आने लगा है अभी ये। और हमारा जो बैंगन है वो भी बन के तैयार है। तो इस तरह से आप गर्मा गर्म फटाफट जल्दी से सब्ज़ी बनाने हो तो इस तरह से बैंगन आप बना सकते हैं, baingan fry. इस baingan fry को आप सिर्फ aalu paratha पर ही नहीं, रोटी पर, चावल दाल पर या गेस्ट आए तब भी आप इसको बना सकते हैं। चावल दाल पर बहुत ही स्वाद आता है। और चलिए मिलते हैं फिर से नए video में, तब तक के लिए बाय बाय। और अभी आप देख सकते हैं इसमें बहुत ज़्यादा तेल था तो हम सब्जी को एक साइड कर देंगे, बैंगन को तेल को एक साइड कर देंगे और इसे एंजॉय करें।